एक जंगल में एक चुडिया रहती थी, उसका एक बच्चा था, उसका नाम था सोनी, वो हर रोज अपने बच्चे को समझाती और कहती सोनी देखो मेरे बगार इस जंगल में कहीं नहीं जाना, तुम अभी चूटी हूँ, तुम्हें रास्ता भी मालूम नहीं है ये मेरी बात याद रखना, यहीं करीब खेलना, मैं जा रही हूँ काम से, तुम कहीं नहीं जाना, ठीक है चुडिया चली जाती है, सोनी घुजले में अकेली होती है चलो मैं जंगल में खुमते हूँ, यहां बैटे-बैटे बूर हो गई हूँ फिर सौनी जंगल में आगे निकल जाती है वो जंगल में गुमती रहती है और खुमते खुमते बहुत देर हो चुकी होती है और वो सोचती है अब तो बहुत देर हो गई है, मुझे वापट जाना चाहिए, मैं कहां से आईठी, मुझे तो रास्ता यादी नहीं है, तो रहका, क्या करूँ मैं, कुछ समझ नहीं आ रहा है अंदेरा बहुत हो चुका होता है, उसके समाजी नहीं आ रहा होता है, कि वापस कैसे जाए, और वो ठक भी बहुत गई होती है, वो वहाँ एक दरग के पास बैठ जाती है, और कहती है मुझे अम्मी की बात माने लेनी चाहिए थी, वो सही कह रही थी, क्या करूँ मैं, कैसे जाओ गड़ में वापस एक दम से उसको अपनी अम्मी की आवास आती है सोनी, सोनी, कहा हो, कहा हो अम्मी, मैं यहाँ हूँ, मुझे माफ कर दे, मैंने आपकी बात नहीं मानी, अपके तॉमिस करती हूँ कभी भी अकेले नहीं जाओंगी, और आपकी बात भी मानूंगी प्यारे बच्चों, तो आपने इस कहानी से क्या सीखा? कि हमें बड़ो की बात माननी चाहिए और उनको बिना बताए कहीं नहीं जाना चाहिए